दोस्तों, अपने दिन की शुरुआत कभी भी चाय से नहीं करनी चाहिए। सुबह उठकर खाली पेट कभी भी चाय नहीं पीनी चाहिए। सुबह सुबह खाली पेट चाय पीने से पेट का मेटाबॉलिक सिस्टम खराब हो जाता है, क्योंकि खाली पेट चाय पीने से पेट में एसिडिक पदार्थों और एल्कलाइन पदार्थों का बैलेंस बिगड़ जाता है। ऐसा होने से नॉर्मल पाचन की प्रक्रिया में गड़बड़ी पैदा हो जाती है, जिससे पूरा दिन पेट में प्रॉब्लम रहती है। सुबह खाली पेट चाय पीने से पाचक रस कम मात्रा में निकलते हैं, इससे आपकी भूख कम हो जाती है। सुबह सुबह खाली पेट चाय पीने से डिहाइड्रेशन होती है, यानी शरीर में पानी की कमी होती है। चाय प्रकृति से डाइयूरेटिक होती है, यानी इसे पीने से पेशाब ज़्यादा आता है, जिससे शरीर में पानी की कमी हो जाती है। सुबह उठने पर शरीर में वैसे ही पानी की कमी होती है, क्योंकि सोने के आठ घंटों के दौरान हमने कोई पानी नहीं पिया होता। यह एक तरह का उपवास ही होता है। ऊपर से उठते ही हम चाय पी लेते हैं। इससे शरीर में पानी की कमी दूर होने की बजाय और ज़्यादा पानी की कमी हो जाती है, क्योंकि चाय पीने से पेशाब ज़्यादा आता है। शरीर में पानी की कमी होने से शरीर में मिनरल्स का बैलेंस बिगड़ जाता है। इससे कई प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। सुबह उठने के बाद जो सबसे पहला ड्रिंक आपको पीना चाहिए, वह है एक या दो गिलास ताज़ा पानी, ताकि शरीर में पानी की कमी दूर हो सके। सुबह बिना कुछ खाए पिए चाय पीने से दांत खराब हो सकते हैं। अगर आप सुबह उठकर बिना ब्रश किए और बिना कुछ खाए पिए चाय पीते हैं तो इससे आपके दांत खराब हो सकते हैं। सुबह उठने पर मुँह में बैक्टीरिया की संख्या ज़्यादा होती है। ऐसे में अगर आपने उठते ही चाय का सेवन कर लिया तो आपके मुँह में मौजूद बैक्टीरिया चाय में मौजूद चीनी को तोड़ेगा, जिससे मुँह में एसिड का लेवल बढ़ जाएगा। इस बढ़े हुए एसिड की वजह से आपके दांत खराब होने शुरू हो जाएँगे। लेकिन सुबह सुबह खाली पेट पानी पीने से मुँह में बैक्टीरिया की संख्या कम हो जाती है। खाली पेट चाय पीने से कुछ और समस्याएँ भी होती हैं। खाली पेट चाय पीने से कुछ लोगों को चक्कर आ सकते हैं, उल्टी आने का मन हो सकता है, पेट में गैस बन सकती है, कब्ज हो सकती है। खाली पेट चाय पीना हानिकारक होता है। चाय या कॉफ़ी को हमेशा कुछ खाकर ही पीना चाहिए। आप सुबह सुबह लस्सी पी सकते हैं, गुनगुना पानी पी सकते हैं, नींबू पानी पी सकते हैं, सादे पानी में कुछ बूंदें सेब के सिरके की डालकर पी सकते हैं, नारियल पानी पी सकते हैं, एलोवेरा का जूस पी सकते हैं। यह सभी चीज़ें चाय के मुकाबले बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। सुबह का खाना खाने के आधे घंटे बाद आप चाय या कॉफ़ी पी सकते हैं। दोस्तों, क्या आपको चाय के इन सभी नुकसानों के बारे में पता था? इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।